ठीक है, welcome to MyOnlineCA। मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं trademark objection hearing process के बारे में। जी हाँ, तो देखिए ट्रेडमार्क जब आप अप्लाई करते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है, एक आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं और एक लॉयर के थ्रू भी अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूँ कि ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या है 2022 के अंदर। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो please check out my description box. Second thing guys, जैसे आप जो है अप्लाई करते हैं उसके बाद में क्या होता है, आपको कई बार ऑब्जेक्शन मिलता है। फिर ऑब्जेक्शन का भी जब आप अप्लाई करते हैं तो आपको ट्रेडमार्क का हियरिंग का नोटिस मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे एक तो ये कि ट्रेडमार्क का हियरिंग नोटिस आपको कब मिलता है। सेकंड थिंग, अगर आपको नोटिस अगर मिला भी है तो उसकी जो हियरिंग है वो आपको कैसे यहाँ पे अटेंड करनी है, फिजिकल करनी है, Video Conferencing के थ्रू करनी है। थर्ड थिंग, उस हियरिंग के अंदर आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, क्या क्या चीज़ें आपको सबमिट करनी पड़ेगी। फोर्थ थिंग, अगर लेट सपोज किसी आप एक प्रोफेशनल लॉयर को उस चीज़ के लिए यहाँ पे हायर करते हैं तो कितनी कॉस्ट आपको यहाँ पे पे करनी पड़ सकती है। तो सारी चीज़ जानेंगे हम लोग इस वीडियो। सो गाइस, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि trademark hearing का नोटिस बेसिकली आपको कब मिलता है, तो देखिए जब भी आप ट्रेडमार्क की रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन यहाँ पे फाइल करते हैं उसके बाद में जैसे मैंने बताया था कि आपको अगर गवर्नमेंट को लेट सपोज कोई भी ऑब्जेक्शन होता है तो आपको एक एग्जामिनेशन रिपोर्ट भेजता है। मैं देखिए आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। गाइस, अब मेरी स्क्रीन के सामने यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे 2019 के अंदर हमने ट्रेडमार्क की एप्लीकेशन फाइल की, फिर उसके अगेंस्ट में यहाँ पे गवर्नमेंट ने एग्जामिनेशन रिपोर्ट यहाँ पे लॉन्च की, फिर उसका हम लोगों ने यहाँ पे रिप्लाई किया, जिसके ऊपर भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया था कि इसका जो एग्जामिनेशन रिपोर्ट होती है उसका रिप्लाई यहाँ पे कैसे करते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है। तो गाइस, जब आप एग्जामिनेशन रिपोर्ट का रिप्लाई करते हैं तो उसी टाइम पे बेसिकली आप लिख सकते हैं कि अगर आपका लेट सपोज हियरिंग का बेसिकली अगर चांस आता है तो आपका प्रेफर मोड क्या रहेगा, तो उसके अंदर आप फिजिकल हियरिंग या फिर Video Conferencing हियरिंग दोनों में से एक ऑप्शन को यहाँ पे चूज आउट कर सकते हैं। सो गाइस, let suppose जैसे आप यहाँ पे एग्जामिनेशन रिपोर्ट का रिवर्ट बैक कर देते हैं, फिर उसके बाद भी यहाँ पे गवर्नमेंट जो यहाँ पे सेटिस्फाइड नहीं होता है, आपने जो भी प्रूफ यहाँ पे सबमिट किए, तो उसके बाद में आपका यहाँ पे हियरिंग का नोटिस जो यहाँ पे लॉन्च होता है, जिसके अंदर आपकी जो भी डेट मेंशन होती है उस दिन को आपको यहाँ पे जो हियरिंग यहाँ पे अटेंड करनी पड़ती है। तो गाइस, जो हियरिंग की डेट वो बेसिकली आपका जो शोकॉज नोटिस होगा वो बेसिकली हियरिंग नोटिस का उसी के अंदर यहाँ पे मेंशन होता है। प्लस ये जो नोटिस है ये आप ऑनलाइन भी किसी भी ट्रेडमार्क का निकाल सकते हैं इजीली, या फिर गाइस आपका जो भी रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस होगा जो आपने एप्लीकेशन के टाइम पे दिया होगा वहां पे आपको फिजिकल भी जो है यहाँ पे ट्रेडमार्क की तरफ से ये नोटिस मिलता है। तो गाइस, ये तो बात हो गई कि नोटिस आपको क्या मिलता है, कैसे मिलता है। तो गाइस, अब बात करते हैं कि आपको जो ट्रेडमार्क की हियरिंग है वो यहाँ पे कैसे अटेंड करनी है। तो देखिए हमारे इंडिया के अंदर ना पांच ट्रेडमार्क के ऑफिस है, एक बॉम्बे के अंदर है, अहमदाबाद में, कोलकाता में, न्यू दिल्ली में और चेन्नई में है। और ये पांचों जो है अलग अलग रीजन वाइज यहाँ पे बटे हुए हैं। मतलब लेट सपोज जैसे अहमदाबाद के अंदर राजस्थान और गुजरात दोनों इंक्लूड हो गया, तो ऐसे ही पांचों ऑफिस ने पूरे इंडिया को यहाँ पे कवर कर रखा है। तो आपका जो भी जुरिडिक्शन हो, जो भी रेंज हो, वहां पे बेसिकली आपको रिपोर्ट करना पड़ता है। तो अगर आप एक फिजिकल यहाँ पे जो है अटेंड करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आपको इनकी ऑफिस यहाँ पे विजिट करना पड़ सकता है।
अगर लेट सपोज अगर आप Video Conferencing के थ्रू अटेंड करना चाहते हैं तो सिंपली आपका जो भी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा उसके ऊपर आपको एक लिंक मिलता है जिस दिन भी डेट होगी हियरिंग की, और वहां पे उस लिंक के थ्रू यहाँ पे आप अटेंड कर सकते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि क्या इस डेट को यहाँ पे पोस्टपोन किया जा सकता है, तो जी हाँ, बिल्कुल पोस्टपोन किया जा सकता है। इसके लिए आपको एक टीएमएम फॉर्म यहाँ पे फाइल करना पड़ता है और उसके साथ में ये जो फॉर्म फाइलिंग है वो आपको तीन दिन पहले करना पड़ेगा। तीन दिन पहले जो है आपको फॉर्म फाइल करके बेसिकली आपको जो डेट है जो आप अब जो आपको ऑलरेडी मिली हुई है उसको बेसिकली आप पोस्टपोन कर सकते हैं और कोई भी अदर डेट यहाँ पे जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो गाइस अब बात करते हैं कि लेट सपोज कोई भी अगर बंदा का लेट सपोज उसको हियरिंग का नोटिस मिला है, अगर वो चाहता है कि मैं इस बिजनेस को कंटिन्यू नहीं करना चाहता, इस ट्रेडमार्क का कोई भी यहाँ पे सेंस नहीं है, कोई भी मतलब नहीं है, या लेट सपोज उसको पता नहीं चल पाता है, तो उस केस में क्या होगा। तो अगर लेट सपोज अगर आप हियरिंग की जो डेट है वो यहाँ पे मिस कर देते हैं तो आपकी जो ट्रेडमार्क की एप्लीकेशन है वो यहाँ पे विड्रॉल हो जाती है, रिजेक्टेड हो जाती है। मतलब अल्टीमेटली आपने जो स्टार्टिंग के अंदर जो पूरा एक्सपेंस किया होता है वो पूरा यहाँ पे वेस्ट हो जाता है। अब गाइस बात करते हैं कि यहाँ पे आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहती है जब भी आप हियरिंग को यहाँ पे अटेंड करते हैं, उसके अंदर क्या आपको जो है डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ते हैं। तो पहली चीज तो ये, अगर आप मान लीजिए लॉयर को हायर करते हैं तो आपको पावर ऑफ अटॉर्नी यहाँ पे साइन करके देनी पड़ती है। सेकंड थिंग, आपको एक लेटर ऑफ परमिशन भी लॉयर को यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ता है अगर आप लाइक लॉयर को हायर करते हैं। तीसरी चीज गाइस, आपको एक एफिडेविट ऑफ प्रैक्टिस देना पड़ता है कि कब से आप ट्रेडमार्क को यहाँ पे वर्ड मार्क को यूज कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट में आपको बहुत सारे इनवॉइसेस उस डेट के, उस कंपनी की रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स हो गई, मार्केटिंग के मटेरियल्स हो गए, इंटरव्यूज हो गए कहीं पे छपे हुए हैं, मार्केटिंग के एक्सपेंसेस के बिल हो गए। मतलब अल्टीमेटली आपको ये बताना पड़ता है कि इस ट्रेडमार्क को मैं इस डेट से यहाँ पे यूज कर चुका हूँ, इसके ऊपर मैं काफी सारा यहाँ पे पैसा लगा चुका हूँ और इस ट्रेडमार्क को जो है एक्सक्लूसिवली पूरे इंडिया के अंदर हम लोग ही सिर्फ यहाँ पे यूज कर रहे हैं। इसके अलावा गाइस आपको प्रूफ ऑफ बिजनेस हो गया, एग्जामिनेशन रिपोर्ट हो गई, प्लस हियरिंग की रिपोर्ट हो गई, वो भी यहाँ पे अटैच करनी पड़ती है। इसके अलावा भी कई सारे डॉक्यूमेंट्स होते हैं। अगर आप एक प्रोफेशनल लॉयर को हायर करते हैं तो वो चेकआउट करता है कि आपकी जो फर्स्ट एग्जामिनेशन रिपोर्ट थी जो आपको मिली थी उसके अंदर किस क्लॉज के अंदर आपको नोटिस मिला है, उस क्लॉज के अकॉर्डिंग ही वो यहाँ पे सारे प्रूफ जो है कलेक्ट करके यहाँ पे डिपार्टमेंट को सबमिट करता है। अब गाइस बात करते हैं कि लेट सपोज ये जो सारी जो चीजें मैंने बताई, ऑब्वियसली बात है अगर आप एक मान लीजिए एक प्रोफेशनल लॉयर नहीं है तो आप इन सारी चीज़ से अनअवेयर होंगे। प्लस जो आप हियरिंग भी यहाँ पे अटेंड करेंगे, आपने अपनी लाइफ के अंदर कभी भी कोई कोर्ट केस यहाँ पे अटेंड नहीं किया होगा या आपको प्रॉब्लम यहाँ पे आ सकती है अपने केस को यहाँ पे जस्टिफाई करने में, तो उस केस में मैं यहाँ पे आपको हमेशा रिकमेंड करूंगा आपको एक अच्छा लॉयर यहाँ पे जो यहाँ पे हायर करना चाहिए। भले ही आप ट्रेडमार्क इनिशियल एप्लीकेशन के लिए लॉयर हायर मत कीजिए, लेकिन एटलीस्ट हियरिंग के टाइम पे आपको हमेशा एक लॉयर को हायर करना चाहिए। अगर मैं मार्केट कॉस्ट की बात करूँ तो कोई भी स्टैंडर्ड यहाँ पे कॉस्ट नहीं है, ये डिपेंड करता है लॉयर टू लॉयर। साथ में गाइस आप ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों तरीके से यहाँ पे हायर कर सकते हैं। ऑनलाइन की बात करूं तो आप हमारी वेबसाइट MyOnlineCA dot in के थ्रू भी यहाँ पे हायर कर सकते हैं, जहाँ पे आपको काफी अफोर्डेबल रेट्स के ऊपर स्मॉल बिजनेस के लिए लॉयर मिल जाते हैं। तो ये गाइस मैंने आपको एक ओवरऑल पूरा समराइज कर दिया कि trademark hearing का प्रोसेस यहाँ पे किस तरह से वर्कआउट करता है। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट से कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। साथ में अगर आपको एक ट्रेडमार्क लॉयर चाहिए तो लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you guys, thank you very much.